हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला यहाँ पे इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान। आपको ये गेम काफी स्ट्रेट लग रहा होगा फैंटेसी पर्सपेक्टिव से, बट कुछ इंटरेस्टिंग पहलू हैं जो हम डिस्कस करेंगे आगे इस प्रीव्यू में। इंश्योर आप एंड तक बने रहिए and like button and bell icon जरूर हिट करिएगा। ऑब्वियसली मेरा विन प्रेडिक्शन इस गेम में इंग्लैंड की तरफ है। हमने जो भी गेम्स यहाँ पे दिल्ली में देखे बहुत अच्छे बैटिंग ट्रैक्स, तो यही हम एक्सपेक्ट करेंगे वापस इस मुकाबले में। 60% मिनी जीएल्स, 40% एसएल्स एंड एक बड़ा गिव अवे है MyMaster11 पे। इंश्योर आप साइन अप कर लें अभी के अभी, लिंक है इस वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड आप हमारे साथ जुड़ सकते हो at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. Twitter and Telegram दोनों के लिंक्स भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लिंक से ही जुड़ेगा क्योंकि काफी फेक चैनल्स है, तो आप कोई फ्रॉड में ना फंसे, उस हिसाब से वही से जुड़ेगा। एंड लाइक ऑलवेज अगर आपको कंटेंट पसंद आता है remember to comment on the preview. अब चलते हैं वेदर रिपोर्ट की तरफ। एक क्लियर वेदर हम एक्सपेक्ट करें इस मुकाबले के लिए एंड एक पूरा मुकाबला यहाँ पे हमें देखने को मिलना चाहिए। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो फर्स्ट दो तीन चार इनिशियल ओवर्स में थोड़ा सा स्विंग हो रहा था, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके अलावा एक काफी अच्छी बैटिंग ट्रैक हमें देखने को मिली दोनों मुकाबलों में एंड वापस हम यही एक्सपेक्ट करेंगे यहाँ पे बहुत सारे रन। एंड ऑब्वियसली इंग्लैंड के पास एक बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बैटिंग अटैक है, इस टाइप की इस टाइप की ट्रैक उन्हें सूट करनी चाहिए, बट कुछ प्लेयर्स हैं जो उन्हें परेशान कर सकते हैं, जो हम डिस्कस करेंगे आगे इसी प्रीव्यू में। स्क्वाड न्यूज की बात की जाए तो कोई भी कंफर्मेशन नहीं है हमारे पास कि बेन स्टोक्स अवेलेबल है या नहीं अवेलेबल है, एंड यही होंगे। अगर कुछ चेंज होगा इंग्लैंड में तो यही होगा। एक और जो चेंज हो सकता है प्लेइंग 11 में वो हो सकता है बिटवीन क्रिस वोक्स एंड जो बाहर से अगर इन्हें कोई और पेसर लाना है in form of David Willey और गस एटकिंसन है। अब तक ये ज्यादा इफेक्टिव नहीं लगे एंड इनकी जितनी पेस है वहां पे विदाउट मूवमेंट बिल्कुल भी इफेक्टिवनेस वैसे बनती नहीं है, ना ये यॉर्कर्स या वेरिएशंस के लिए जाने जाते हैं। तो more of a England conditions type of bowler. उसके अलावा lineups pretty much similar from both teams. Naveen ul Haq के भी कुछ खास परफॉर्मेंसेस नहीं रहे, so won't be surprised if anyone else is brought in in his place. But अभी के लिए एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 सिमिलर लाइंस पे। इंश्योर आप ये दोनों ऐप्स पे साइन अप कर लें, MyMaster11 and Exchange22 दोनों नो जीएसटी ऐप्स है, तो जो बेस्ट बेनिफिट्स हैं आप दो, आपको इन दोनों ऐप्स में मिल जाएंगे एंड दोनों ऐप्स के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इंग्लैंड की बात करते हैं पहले। First batter Jonny Bairstow I think बहुत ही ऑब्वियस स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक है ऐसे वेन्यू पे एंड काफी रन मार सकते हैं। एक जो वीकनेस है इनकी कि कभी कभार जब स्पिनर्स इन्हें लाइन एंड लेंथ से शार्प ऑन the stumps डालते हैं तब इन्हें हिट करने में तकलीफ होती है एंड वहां पे इनसे मिस शॉट खेला जाता है। हमने देखा था कि शाकिब के सामने भी वो लाइन एंड लेंथ वाली जो स्टंप पे बॉल है थोड़ी अंदर आई, उस पे ही आउट हुए। वो बॉल के लिए मुजीब भी जाने जाते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा।
जो दूसरे बैटर हैं आज के डेविड मलान, वापस उनकी जो वीकनेस है काफी सिमिलर है, तो अगर मुजीब अपफ्रंट अच्छे काम कर जाएं, ये दोनों को आप पे आप चांस ले सकते हो, बट सिर्फ ग्रैंड लीग में। एज अगर ये दोनों सेट हो गए तो आप, आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मटेरियल बनेंगे स्मॉल लीग्स में। तो एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बैलेंस है ये, बट ग्रैंड लीग्स में ये बिल्कुल ट्राई करेगा मुजीब को कुछ टीम्स में लेके, एल्स ये दोनों बैटर्स पे बेस टीम में चांस लेके बिल्कुल मतलब नहीं। Same for Joe Root, last दो मैचेस से फॉर्म भी बेहतर होता गया है in comparison to before, and spin भी अच्छा खेल लेते हैं, अपना समय लेके खेलते हैं, एंड ऐसे टाइप के ट्रैक पे जब आप अपना समय लेकर खेलें तो चांस देने का चांस ही बहुत ज्यादा कम हो जाता है, ज्यादा बॉलर को नहीं मिलता है ऐसी ट्रैक से। तो अनलेस ट्रैक बिल्कुल पूरी तरीके से बदल जाए, जो रूट भी एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस है। बेन स्टोक्स अगर खेलते हैं तो मैं बिल्कुल लूंगा उन्हें in the side. World Cup पे इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड अब नया नया शुरू हुआ है MyMaster11, तो MyMaster11 पे साइन अप करिए। आप इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड कैसे खेलना है आपको, आप ज्यादा से ज्यादा लीग जैसे ज्वाइन करोगे आपकी रैंक बढ़ती जाएगी। यहाँ पे आपको दिख रहा है कुछ टॉप प्राइजेस हैं, फर्स्ट प्राइज से लेके हंड्रेड रैंक तक। इन साथ साथ में है यहाँ पे पॉइंट्स वाला लीडर बोर्ड जहाँ आपको ग्रैंड लीग ज्वाइन करनी है। तो समझिए आपको ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है बट फिर भी बड़े प्राइजेस जीतने हैं, तो फिर आप ये पॉइंट्स वाला लीडर बोर्ड ज्वाइन कर सकते हो on the MyMaster11 app. ये जो दोनों लीडर बोर्ड्स हैं आप वही सेम लिंक से ज्वाइन कर सकते हो, तो जल्दी से साइन अप कर लो। एंड हर मैच में ये फिफ्टी थाउजेंड का गिव भी कर रहे हैं, तो अच्छे खासे प्राइजेस हैं on offer, so don't miss out on the chance. Harry Brook I think इस गेम में थोड़ी ज्यादा इंटरेस्टिंग चॉइस बन जाते हैं, एज ये ट्रैक थोड़ी ज्यादा फ्लैट है फॉर बैटिंग, बट वापस सामने बहुत सारे स्पिनर्स आएंगे उनके, तो काम उनके लिए भी आसान यहाँ पे नहीं होने वाला। हेंस हैरी ब्रूक अभी के लिए मेरे बेस टीम में नहीं होंगे, मे बी ग्रैंड लीग मैंने ट्राई किया जाए। जॉस बटलर वापस एकदम एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक है, लास्ट गेम में खास बैटिंग का मौका नहीं मिला इन्हें, एंड ये एक आपके लिए अप एंड डाउन वाला काम हो सकता है कि with Jos Buttler last last game वो क्या पॉइंट में आए जब बहुत सारे रन ऑलरेडी बन चुके थे, उनको आके फर्स्ट बॉल से मारना था। एंड चाहे कोई भी बैटर हो बेस्ट इन द वर्ल्ड, जब आप ऐसी प्रेशर वाली सिचुएशन में आओ जहां पे आपको आके हर बॉल पे शॉट खेलना है, विकेट कहीं ना कहीं तो जाएगा। बट फिर भी जॉस बटलर कीपिंग कर रहे हैं, ऐसे सिचुएशन में आप भी आके पच्चीस तीस रन करके गए तो ड्रीम टीम में बिल्कुल ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। लियम लिविंगस्टन अभी के लिए मेरे साइड में नहीं फीचर करेंगे, एज टॉप हैवी है इनकी बैटिंग, बहुत सारी बैटिंग है। प्लस याद रखिए कि लास्ट गेम में इन्होंने बॉलिंग भी आके एकदम एंड में की, तो कुछ सर्टिनिटी नहीं है कि कितने ओवर्स डालेंगे, बैटिंग कितनी करेंगे, हेंस अभी के लिए इन्हें साइड में जगह नहीं मिल रही। सैम करन एक बहुत अच्छी चॉइस है, एज वापस इनका जो फॉर्म है कुछ खास नहीं है, लास्ट गेम में भी एंड में आके एक विकेट लिया, बट क्योंकि इतनी अपॉर्चुनिटी मिलती है इन्हें with the ball, I think इनके इन्हें छोड़ना काफी रिस्की यहाँ पे बन सकता है। क्रिस वोक्स, मैं ज्यादा कन्विंस नहीं हूँ इस प्लेयर पे, एज प्रॉब्लम क्या है, इनकी जो पेस है उन पे अफगानिस्तान वाले बैटर्स यूज टू हैं कि इतना पेस तो आराम से खेल जाएंगे एंड ज्यादा मूवमेंट इन्हें मिलेगी नहीं इन कंडीशंस में। So I don't think I am too convinced with Chris Woakes for now.
आदिल रशीद एक ठीक ठाक चॉइस है, सेकंड बॉलिंग करेंगे तो डेफिनेटली साइड में रहेंगे क्योंकि अंडर प्रेशर ज्यादा विकेट्स लेते हैं, बट हमें पता है कि अफगानिस्तान स्पिन अच्छा खेल लेती है, तो मे बी फर्स्ट बैटिंग में थोड़े से डाउटफुल पिक बन सकता है। That is when Afghanistan is batting first. Reece Topley definitely in the team, मैं कब से कह रहा हूं इन्हें इंक्लूड क्यों नहीं किया गया इन द साइड, एंड पहले गेम में आके इन्होंने इम्पैक्ट बना दिया, डेफिनेटली रहेंगे मेरे साइड में अगर खेलेंगे। मार्क वुड वापस इनके साथ फॉर्म एक कंसर्न है, इन्होंने भी आके एंड में आके विकेट ले लिया, तो जैसा इनका क्लास है वो हिसाब से इन्हें ज्यादा कर लेना चाहिए, बट क्योंकि सामने अफगानिस्तान है प्रॉब्ली मेरे टीम में ये जगह ढूंढ लेंगे। Moeen Ali, I don't know कि ये गेम खेलेंगे भी नहीं, बट I think कि क्रिस वोक्स की जगह पे अगर कोई पेसर नहीं ला रहे हो तो इन्हें ले आ जाना चाहिए, एंड अगर ये खेलते हैं तो लियम लिविंगस्टोन वापस एक नंबर और ऊपर चले जाएंगे, तो I think वो एक बैलेंस वाला कॉल है, बट अभी के लिए इनका खेलना अनलाइकली है। रिमेंबर Exchange22 पे भी लीडर बोर्ड चल रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा है, एंड कुछ टॉप प्राइसेस है, आईफोन्स है, बहुत सारे टॉप क्वालिटी गैजेट्स है, तो इंश्योर आप Exchange22 पे पार्टिसिपेट करें क्योंकि एक no GST no TDS app है, तो आपको दोनों नहीं भरने यहाँ पे, तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज है आपके लिए। हमारा Refer Code है वहाँ पे FCP, तो जरूर जुड़ेगा Exchange22 पे। अब चलते हैं अफगानिस्तान टीम की तरफ। रहमानुल्लाह गुरबाज टॉप पे एक अच्छी पिक बन सकते हैं, स्पेशली अगर Chris Woakes continues to play, I think ये उन्हें काफी डोमिनेट कर सकते हैं, बट रीस टॉपली इनके लिए एक ट्रिकी कंसर्न होंगे, तो एक 50-50 पिक है अभी के लिए मेरे लिए। I think may be इन्हें कंसिडर किया जाए based on the batting conditions. Ibrahim Zadran, I think really good technique and really good batter. वापस इनकी जो प्रॉब्लम यही है कि कभी-कभार मूविंग बॉल के सामने कुछ कंसर्न्स होते हैं इनको, एंड हमने वो देखा था in front of Bumrah, and Reece Topley वही चैलेंज लेके आएंगे उनके लिए। अब डेविड विली खेलते हैं तो थोड़ा और ट्रिकी बन जाएगा इनको लेना, बट I think काफी सेफ पिक है, जिस तरीके से खेलते हैं I think अच्छी खासी फैंटेसी वैल्यू देके जाएंगे, प्लस ज्यादातर ये कैचिंग पोजीशंस में पाए जाते हैं। रहमत शाह I think थोड़ी मेरे लिए वापस ये कंट्रोवर्शियल पिक, एज प्रॉब्लम क्या है कि ये जिस तरीके की बैटिंग करते हैं फ्लैट ट्रैक्स पे कभी कभार सेट इन हो जाते हैं, बट जब ये पावर प्ले में आते हैं तो इनिशियल पेस के सामने इनकी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो अगर हमें लग रहा है कि एक अच्छी ओपनिंग पार्टनरशिप होगी फिर इन्हें लेके पॉइंट बनता है, एल्स ये सिर्फ एक जीएल पिक बन के रह जाएंगे। सेम फॉर हशमतुल्लाह शहीदी, मुझे पता है कि लास्ट गेम में एक अच्छी पारी खेल के गए थे ये, बट प्रॉब्लम क्या है इनके साथ कि इनका फॉर्म काफी इनकंसिस्टेंट है, एंड लास्ट गेम में ये इस तरीके से खेले कि अपना समय लेके खेले, तो एक्चुअली गेम पे आप देखो तो नेगेटिव इम्पैक्ट भी हुआ, जितना टारगेट उन्हें चाहिए था वो हिसाब से वो उनके मे बी 3-4 तक भी ना पहुंच पाए। तो I don't know कि इनका अप्रोच कैसा रहेगा। फर्स्ट इनिंग्स में फिर भी आराम से खेल के मे बी रन निकाल लें, सेकंड इनिंग्स में I don't see him doing much against England.
मोहम्मद नबी आई थिंक मेरी टीम में एक जगह ढूंढ लेंगे ये, एज इनका जो इम्पैक्ट है in the middle order with the bat is quite decent. Plus साथ साथ में अगर ये फर्स्ट बॉलिंग कर रहे हैं तो इनमें भी जब तक ये आए बॉलिंग पे तब तक इंग्लैंड पे थोड़ा और प्रेशर बन जाए to attack the bowlers. So I think वो हिसाब से इनको जगह मिल सकती है फॉर ऑलराउंड वैल्यू। नजीबुल्लाह जदरान एक बहुत बढ़िया हिटर है, बट करेंटली एकदम आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। मे बी मैं दो तीन जीएल टीम्स में ट्राई कर लूँ इन्हें, बट बेस टीम में जगह मुश्किल है। अजमतुल्लाह उमरजाई फॉर्म पे क्रॉस इसलिए क्योंकि लास्ट गेम के अलावा इन, इन्होंने कुछ खास किया नहीं है। एंड लास्ट गेम में हमने देखा कि इंडिया ने इन्हें बहुत ज्यादा स्पिन डाली। आई डोंट थिंक इंग्लैंड वो गलती वापस करेगी एंड इनको ज्यादा पेस खेलने को मिलेगी एंड पेस के सामने आई थिंक इनके कंसर्न्स काफी हैं। सो आई डोंट थिंक अभी के लिए इन्हें भी टीम में जगह मिलेगी। राशिद खान क्लास एक्ट है, लास्ट गेम में जब कुछ नहीं बचा था गेम में तब भी आके इन्होंने दो विकेट्स कहीं ना कहीं से निकाल लिए। सो आई डेफिनेटली ये तो मेरे टीम में रहेंगे, इस बैटिंग वैल्यू भी देके जाएंगे। मुजीब मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि क्या सिनेरियो में इन्हें जीएल में ट्राई करना है जब आप इंग्लैंड ओपनर्स पे एक चांस ले रहे हो, तो डेफिनेटली जीएल टीम्स में इन्हें मैं ट्राई करूंगा। एंड मे बी अगर मैं एक टी टू बना रहा हूँ फॉर, uh, रिस्की मिनी जीएल्स तो यहाँ पे भी, वहां पे भी उन्हें जगह मिल सकती है। फजल हक कोई भी फॉर्म में नहीं लगे अब तक, एंड अनलेस कोई खास बदलाव हो जाए in the pitch I don't think he will be in my starting 11। Naveen ul Haq if he bowls first maybe I will try him in a few teams, but उसके अलावा इनका भी फॉर्म कुछ खास नहीं लगा एंड काफी। अब चलते हैं आज की fantasy team. So we start with the keeping section. Jonny Bairstow, Jos Buttler दोनों एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स, वही मेथड से जाएंगे। पहले जो हमारे स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स है उन्हें लेंगे एंड फिर बाकी पिक्स को कंसिडर करेंगे। जो रूट, डेविड मलान दोनों आपकी टीम में बिल्कुल स्टार्टिंग में जगह ढूंढ लेंगे। सैम करन यहाँ से एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक मेरे हिसाब से, एंड बॉलिंग सेक्शन से Rashid Khan, Reece Topley and Mark Wood and Adil Rashid. Mark Wood because of his pace, even though इनका फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है। तो ये जो नौ प्लेयर्स रहेंगे आई थिंक मेरी सारी जीएल रोटेशन सब कुछ इनके अराउंड ही रोटेट करेगी। एंड फिर इसके अलावा मैं अपने बाकी दो स्लॉट्स को फिल करूंगा। राशिद खान को आप तभी छोड़ सकते हो जब आपको लगता है कि भाई इंग्लैंड पूरी तरीके से 400 वाला स्कोर बना देगी एंड ये कुछ भी इम्पैक्ट नहीं करेंगे। एज इंग्लैंड जिस टाइप की बैटिंग करती है इनका विकेट, इनको इनका विकेट लेना काफी लाइकली बन जाता है। इवन तो याद रखिए कि लियम का रिकॉर्ड इनके सामने काफी अच्छा है। तो आप बैटिंग से या आप कीपिंग से एक और चॉइस ले सकते हो। मैं ज्यादा इंक्लाइंड हूँ with Rahmanullah Gurbaz, as maybe glove से भी कुछ वैल्यू दे जाएं and up front attacking batting करेंगे तो विदाउट फियर वहां पे वो खेल लेते हैं। अब लास्ट स्लॉट में अगर आपको सेफ जाना है तो आप जा सकते हो विद क्रिस वोक्स, अगर वो खेल रहे हैं ऑब्वियसली, क्योंकि आपको पता है कि कहीं ना कहीं अफगानिस्तान वो मिस्टेक्स करेगी इन ओवर अटैकिंग, एंड अगर आपको थोड़ा रिस्की जाना है तो यहाँ से आप जा सकते हो with an extra Afghanistan batter. Captain vice captain की बात की जाए तो मुझे लग रहा है कि करंटली तो जो इंग्लैंड ओपनर्स है वही सेफ है, सिर्फ वो जो मुजीब का थ्रेट है वो मुझे थोड़ा सा अप एंड डाउन करवा रहा है। हेंस अभी के लिए मैं जाऊंगा विद जो रूट, एज उनका जो अप्रोच है थोड़ा और मेलो है एंड मेरे हिसाब से अच्छा काम करके दे सकते हैं। एंड वाइस कैप्टन की बात की जाए तो एक रिस्की ऑप्शन यहाँ पे, बट अच्छे ऑप्शन बिल्कुल बन सकते हैं रीस टॉपली एंड दूसरी चॉइस डेविड मलान। अभी के लिए मैं जा रहा हूँ David Malan, post the toss ये चेंज किया जा सकता है एंड वो आपको पता चल जाएगा at the rate fantasy cric pro on Telegram, तो वहां जरूर जुड़ेगा। अब चलते हैं हमारे Grand League Options. तो Grand League Options की बात की जाए, Harry Brook I think definitely specially when batting first, Mohammad Nabi already आपको बता चुका हूं क्यों, डेफिनेटली उन्हें भी ट्राई किया जा सकता है। एंड मार्क वुड, अब लो सिलेक्ट पिक इसलिए हैं क्योंकि ज्यादा लोग नहीं ले रहे हैं because of form, but Afghanistan जो रॉ पेस है उसके सामने थोड़ा स्ट्रगल करती है, हेंस उन्हें वहां पे तकलीफें हो सकती है। High select drop bomb obviously Azmatullah Omarzai and एक और जो पिक मेरे माइंड में आ रही है वो है जॉस बटलर। जब चेज होगा, चेज में अगर आपको लग रहा है कि जॉस को बिल्कुल भी मौका नहीं मिलेगा तो वहां पे उन पे बिल्कुल चांस लिया जा सकता है, इसका ध्यान रखिए क्योंकि हमने देखा है इन इंडिया गेम केएल राहुल तक बैटिंग गई ही नहीं, तो ये बिल्कुल होना लाइकली है। Grand league captaincy vice captaincy options obviously best हो मलान एंड रूट सबसे बेस्ट चॉइसेस लग रहे हैं। Batting first, batting second, bowling first will be Wood, Topley and Sam Curran and obviously bowling second Rashid Khan हमेशा एक टॉप चॉइस है, इवन दो इस टाइप की पिच पे एंड इस टाइप के ऑपोजिशन के सामने थोड़ी तकलीफें हो सकती है, बट एकदम क्लास एक्ट प्लेयर हैं, तो मेरे हिसाब से अपना रास्ता ये ढूंढ लेंगे। इंश्योर कि आप अपना रास्ता ढूंढ ले at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. जो भी फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगी। Remember to like, comment, share and subscribe. And ये प्रीव्यू जान के थोड़ा शॉर्ट रखा है, हमें पता है कि मे बी एक वन साइडेड गेम हो, so no point wasting your time. आपका टाइम मेरा समय है एंड आपका समय सबसे वैल्यूएबल। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.